आज हम बहुत ही टेस्टी, एकदम चटपटा, क्रिस्पी, Ulta pulta Cheesy Burger बनाएंगे, जो रेस्टोरेंट और कैफ़े से कहीं ज़्यादा घर पर अच्छा बनता है। तो ये बर्गर बहुत ही कम समय में बन जाता है और बच्चों से लेकर बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगा।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Ulta pulta Cheesy Burger बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ एक कच्चे केले को बॉईल करके छिलका निकाल दिया है और कच्चे केले को हमें स्टीम में बॉईल करना है, पानी में बॉईल नहीं करेंगे। अब इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे जिससे स्टफिंग एकदम स्मूथ बनेगा। तो देखिए यहाँ मैंने कच्चे केले को ग्रेट कर दिया है। अब इसमें आधा कप बारीक कटी हुई कैबेज ऐड करेंगे और वन थर्ड कप बॉईल किया हुआ स्वीट कॉर्न को दरदरा ग्राइंड किया था वो भी ऐड करेंगे। वन थर्ड कप बारीक कटा हुआ कैप्सिकम और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। आधी टीस्पून हरी मिर्ची के पेस्ट ऐड करेंगे। थ्री फोर्थ टीस्पून नमक और आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स और आधी टीस्पून ऑरेगानो ऐड करेंगे और चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और स्टफिंग में बाइंडिंग के लिए आधा कप पोहा को मैंने 10 मिनट के लिए भिगा दिया था, तो वो पोहा भी ऐड करेंगे। तो पोहे की जगह आप चाहो तो ब्रेड क्रम्स को भी ऐड कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पोहा ही ऐड किया है जो सबके पास इजीली अवेलेबल होता है। अब पोहा को हम स्टफिंग के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा और पोहे भी अच्छे से मैश हो जाएंगे। और सारा मसाले को हमें इस तरह से अच्छे से मसलते हुए मिक्स करना है जिससे स्टफिंग में अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगा। ज़रूरत लगे तो आप पोहे को थोड़ा और भी ऐड कर सकते हो। अब इसमें आधी टीस्पून चाट मसाला पाउडर भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम बर्गर में स्प्रेड करने के लिए एकदम टेस्टी डीप बनाएंगे। तो मैंने यहाँ एक से डेढ़ टेबल स्पून मेयोनीज़ लिया है, साथ में एक से डेढ़ table spoon tomato ketchup add करेंगे और आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये इंस्टेंट डिप बन जाता है जिसमें बिल्कुल टाइम भी नहीं लगता है। तो देखिए यहाँ टेस्टी डिप बनकर तैयार है। अब बर्गर को एकदम क्रिस्पी बनाने के लिए स्लरी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ एक टेबलस्पून गेहूं का आटा लिया है, साथ में एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। तो यहाँ गेहूं के आटे की जगह आप मैदा का भी यूज़ कर सकते हो। और चुटकी भर नमक और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके लम्स फ्री स्लरी तैयार करेंगे। तो पानी हमें थोड़ा थोड़ा ही ऐड करना है जिससे स्लरी में एक भी लम्स नहीं होंगे। तो देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये स्लरी हमें ना ज़्यादा गाढ़ी बनानी है ना ज़्यादा पतली बनानी है, अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। वैसे हमें मीडियम थिकनेस वाली बनानी है। तो देखिए इस तरह से कोट हो जाना चाहिए। स्लरी बनकर तैयार है। अब यहाँ मैंने ब्रेड स्लाइस ली है। तो यहाँ मैंने दो ब्रेड स्लाइस साथ में ले लिया है और इसे मैंने कटोरी से इस तरह से राउंड शेप में कट कर लिया है। अब जो ये किनारे बच गई है उसे हम तोड़कर ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए यूज़ करेंगे। तो इसी तरह हम दूसरी दो स्लाइस को भी कट कर लेंगे तो ये राउंड शेप में इस तरह से कट करने के बाद जो किनारे बच गई है उसे हम तोड़कर मिक्सचर ग्राइंडर में ग्राइंड करके ब्रेड क्रम्स बना देंगे। तो देखिए यहाँ ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार है। अब मैंने यहाँ दो प्रोसेस चीज़ को इस तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर दिया है। आप चाहो तो मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हो। अब Ulta pulta Cheesy Crispy Burger बनाने के लिए पहले हम जो राउंड शेप में ब्रेड स्लाइस को कट किया था वो ले लेंगे और इसके ऊपर हमने जो एकदम टेस्टी डिप बनाया है वो स्प्रेड करेंगे। तो दोनों स्लाइस पे हम इस तरह से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो एक बर्गर बनाने के लिए दो स्लाइस का यूज़ करेंगे। अब बीच में हमने जो चीज़ को ग्रेट करके रखा है वो चीज़ इस तरह से स्प्रेड कर देंगे और दूसरी स्लाइस को हम ऊपर रख देंगे और अच्छे से किनारों से बंद कर देंगे। तो इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करेंगे जिससे ये ब्रेड स्लाइस चिपक जाएगी। अब जो हमने स्टफिंग बनाया है वो स्टफिंग से हमें ये ब्रेड को अच्छे से कवर कर लेना है। तो इस तरह से स्टफिंग को हम हाथ में थोड़ा सा पतला पतला स्प्रेड कर लेंगे और ब्रेड स्लाइस के ऊपर हम रख देंगे। तो इसी तरह हम दोनों ब्रेड स्लाइस के ऊपर हम स्टफिंग को अच्छे से स्प्रेड करेंगे और किनारों पे भी हमें अच्छे से स्प्रेड कर लेना है और ब्रेड को हमें कवर कर लेना है। तो स्टफिंग से हमें पूरी ब्रेड को अच्छे से कवर कर लेना है और हल्का हल्का प्रेस करेंगे जिससे स्टफिंग अच्छे से ब्रेड स्लाइस पर के ऊपर चिपक जाएगा। और देखिए इस तरह से हमें राउंड शेप दे देना है। अब इसे हम प्लेट में रख देंगे और इसी तरह मैंने दूसरा बर्गर भी बना लिया है। अब बर्गर को एकदम क्रिस्पी बनाने के लिए जो हमने स्लरी बनाई थी उसे हम एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि कॉर्नफ्लोर ऐड किया था तो कॉर्नफ्लोर नीचे बैठ जाता है। अब हमने जो बर्गर बनाया है वो स्लरी में अच्छे से डीप करेंगे और ब्रेड क्रम्स के ऊपर रख देंगे और दूसरे हाथ से हम इस तरह से ब्रेड क्रम्स को ऊपर डाल देंगे। और एक बार ब्रेड क्रम्स ऊपर अच्छे से चिपक जाने के बाद हम इस तरह से हाथ से किनारों पे भी हम ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे और इस तरह से दोनों हाथ के बीच में रखकर ब्रेड क्रम्स अच्छे से हल्का हल्का प्रेस करेंगे जिससे ब्रेड क्रम्स अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखिए ये बर्गर फ्राई करने के लिए तैयार है, पर यही बर्गर को आपको ज़्यादा क्रिस्पी बनाना है तो एक बार अच्छे से कोट करने के बाद वापस इसे हम स्लरी में डीप करेंगे। तो ये प्रोसेस हमें दो बार करनी है जिससे ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो कोट करने के बाद हम वापस एक बार स्लरी में डीप करेंगे और वापस ब्रेड क्रम्स से कोट करेंगे। तो ये प्रोसीजर हम दो बार करेंगे तो ब्रेड क्रम्स अच्छे से चिपक जाएगा और ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो आपको जैसा पसंद है वैसे आप बना सकते हो। इस तरह से दो बार ब्रेड क्रम्स करने से ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बनेगा। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी मीडियम टू हाई रखेंगे और इस तरह से ऊपर की तरफ भी हम थोड़ा-थोड़ा गर्म ऑयल डाल देंगे और फिर साइड चेंज करेंगे। तो पलट पलट कर हमें क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेना है। तो एक बर्गर फ्राई करने के लिए तीन से चार मिनट लगेगी जिससे ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बनेगा और अंदर से भी चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर बर्गर को फ्राई कर लेना है। तो देखिए बर्गर फ्राई हो चुका है। अब जो हमने दूसरा बर्गर दो बार ब्रेड क्रम्ब से कोट किया है वो भी फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से ऊपर हम थोड़ा-थोड़ा गर्म ऑयल डाल देंगे जिससे ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए दोनों बर्गर हमने फ्राई कर लिया है। तो आवाज़ सुनकर ही पता चल जाएगा कि बर्गर कितना क्रिस्पी बनता है। तो देखिए दोनों बाजू से एकदम क्रिस्पी बर्गर बनकर तैयार है और इस तरह से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब इसे हम कट करके भी देख लेंगे और कट करने से भी पता चल जाएगा कि ये बर्गर एकदम क्रिस्पी बना है। तो देखिए अंदर से भी एकदम चीज़ी बर्गर बनकर तैयार है। तो इसे हम गर्मा-गर्म सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार एकदम चटपट बनने वाला एकदम क्रिस्पी Ulta pulta Cheesy Burger बनकर तैयार है। तो ये बर्गर को आप किटी पार्टी में या फिर डिनर में या बच्चे को जब भूख लगे तब आप इंस्टेंट बनाकर दे सकते हो। Thank you.